ये कक्षा दस का नौवां पाठ है सूक्तियाँ। जैसा कि आपको पता है कि संसार की सभी भाषाओं में प्रायः सूक्तियों का क्या है, भंडार होता है। तो अब हम ये जानते हैं कि सूक्तियाँ क्या होती है। तो सूक्तियों से अभिप्राय है लेखक के उस वचन से जो कि सभी के लिए प्रेरणादायक माना जाता है। जैसे कि ईमानदारी अच्छी नीति है, कर भला हो भला, जैसे को तैसा इत्यादि। इनको क्या बोलते हैं? सूक्तियाँ। ये जो पाठ है आपका, तो इस पाठ में कुछ सूक्तियाँ दी गई है जो कि कहाँ से ली गई है? तमिल भाषा के तिरुकुरल नामक ग्रंथ से, और जिसकी रचना किसने की है? संत कवि तिरुवल्लुवर ने। तो देखिए हम कुछ सूक्तियों को पढ़ते हैं। जैसे इसमें फर्स्ट है आपकी कि पिता यच्छति पुत्राय बाल्ये विद्याधनम महत्, पिता अस्य किम तपस्तपे इति युक्ति तत् कृतज्ञता। ये इति युक्ति, इसमें जो आदर्श हो इसकी क्या बनेगी? विसर्ग, और तत् और कृतज्ञता। तो पिता यच्छति पुत्राय बाल्ये विद्याधनम महत्, पिता अस्य किम तपस्तपे इति उक्ति तत् कृतज्ञता। तो देखिए स्टूडेंट्स, इसका अन्वय देखो। पिता पुत्राय, पिता पुत्राय, यहाँ कौन सी विभक्ति लगी है? चतुर्थी विभक्ति। चतुर्थी विभक्ति कहाँ लगती है? देने के अर्थ में, संप्रदान में। तो पिता पुत्राय कि पिता पुत्र के लिए बाल्य, बाल्यावस्था में, यहाँ लगी है सप्तमी विभक्ति। तो सप्तमी सप्तमी विभक्ति कहाँ लगती है? अधिकरण में, जिसमें मैं या पर आता है। तो बाल्य, बाल्यावस्था में, महत अत्यधिक, विद्याधनम विद्यारूपी धन, यच्छति देता है। तो पिता पुत्र के लिए बाल्यावस्था में बहुत विद्याधन देता है। फिर है अस्य पिता, इस पिता ने आ, किम कितना तप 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 तेपे तपस्या की है। कि अस्य पिता किम तप तेपे, कि इसमें पिता ने कितनी तपस्या की है, अर्थात कितनी मेहनत की है। इति उक्ति तत् कृतज्ञता, कि यह उक्ति या यह बात मानना पुत्र के लिए कृतज्ञता का काम है।
तो पिता पुत्र के लिए बाल्यावस्था में अत्यधिक विद्याधन देता है और फिर है अस्य पिता किम तपते पे इति उक्ति तत् कृतज्ञता, कि इसमें पिता ने कितनी तपस्या की है, यह बात मानना पुत्र के लिए या यह बात माना पिता के द्वारा पुत्र के लिए कृतज्ञ है। ठीक है? तो इस बात से हम क्या समझ, समझे कि जो एक पिता होता है, वो बचपन से लेकर जवानी तक अपने पुत्र के लिए क्या करता है? विद्याधन देता है, ठीक है? पढ़ाता है पुत्र को। तो इस पढ़ाई में पुत्र के प्रति जो पिता का है, कितनी मेहनत करता है या उन्होंने कितनी कठिनाइयों को सहन किया है तो एक पुत्र को क्या मानना चाहिए? अपने पिता का उपकार मानना चाहिए, कृतज्ञता माननी चाहिए। तो पिता पुत्र के लिए बाल्यावस्था में अत्यधिक विद्याधन देता है। इसमें पिता ने कितनी तपस्या की है, यह बात माना पुत्र के लिए कृतज्ञ है। देखिए स्टूडेंट, नेक्स्ट श्लोक है, अवकरता यथा चित्ते तथा वाची भवेद यदि तद आहु, ये तद अलग रहेगा और फिर आहु, कि तद आहु महात्मा नाम समत्वम इति तथ्यता, कि अवक्रता। अच्छा इसका अन्वय देखिए आप, यथा यथा होता है जिस प्रकार, चिते, चित क्या होता है? मन। तो इसमें क्यों, कौन सी विभक्ति लगी है? सप्तमी। तो चिते मन में, अवक्रता अवक्रता होता है सरलता, तथा उस प्रकार यदि, हिंदी का शब्द है, वाची वाणी में भवेत हो, कि जैसी मन में सरलता हो वैसी यदि वाणी में भी हो, महात्मा ना, कि महात्मा लोगों ने तद एव उसे ही तथ्यता सच्चे रूप में समत्वम समानता इति आहु कहा गया है। तो जैसी सरलता मन में हो वैसी यदि वाणी में भी हो तो महात्मा लोगों ने उसे ही सच्चे रूप में सरलता या उसे ही सच्चे रूप में समानता कहा है। तो इस बात से हम क्या समझे कि अगर हमारे मन में किसी के लिए अच्छाई है, ठीक है, या हमारे मन में अच्छी अच्छी बातें हैं, लेकिन उन अच्छी बातों को ही हम किसी के प्रति व्यवहार में लाते हैं, तो वह ही क्या होती है? समानता।
ठीक है? तो जैसी यथाचिते अवक्रता कि जैसे मन में सरलता होती है, वैसे ही यदि वाणी में भी हो, उसे ही महात्मा लोगों ने सच्चे रूप में समानता कहा है। अब आपका नेक्स्ट श्लोक है, त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम परुषाम यो अभूदिरेत। यो अलग हो जाएगा और आगे क्या है? अभूदिरेत। परित्यज्य फलम पक्वम भुंक्ते अपक्वम विमूर्धि। तो त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम परुषाम यो अभूदिरेत परित्यज्य फलम पक्वम भुंक्ते अपक्वम विमूर्धि। तो इसका अन्वय देखिए आप, धर्म प्रदान धर्म प्रदान करने वाले वाचम वाक्य को त्यक्त्वा छोड़कर यो जो पुरुषाम, सॉरी ये इसमें गलत दिया है, परुषाम है ये शब्द, परुषाम, जैसे यहाँ परुषाम ये वाला है कि परुषाम अबूदिरेत, तो परुषाम क्या होता है? कठोर, अबूदिरेत बोलता है कि धर्म प्रदाम वाचम त्यक्त्वा यो परुषाम अबूदिरेत, कि धर्म प्रदान करने वाले वाक्यों को छोड़कर जो कठोर वचन बोलता है, स वह विमूढ़ी मूर्ख बुद्धि वाला, पक्वम फलम परित्यजे पके हुए फल को परित्यजे छोड़कर, अपक्वम मतलब पक्वम क्या होता है? पके हुए, अपक्वम पके का फिर उल्टा क्या हुआ? कच्चा, कि परित्यजे छोड़कर अपक्वम कच्चे भुंकते खाता है। कि जो मनुष्य धर्म प्रदान करने वाले वाक्यों को छोड़कर कठोर वाक्य बोलता है, वह मूर्ख पके हुए फल को छोड़कर कच्चे फल खाता है। अब इस बात से हम क्या समझे कि पके हुए फल मतलब जैसे कि अच्छे या धर्म प्रदान करने वाले जो वाक्य होते हैं वो क्या है, सुनने में सबको अच्छे लगते हैं। और जो धर्म प्रदान करने वाले वाक्य, अच्छे वाक्य जो बोलेगा, जब वो सुनने में अच्छे लगेंगे तो उसकी क्या है, उस मनुष्य की तारीफ होती है। और जो कच्चे हुए फल, कच्चे फल खाता है मतलब जो बुरे वाक्य बोलता है, वो अपनी अज्ञानता को प्रकट करता है। तो क्या है, हमें हमेशा क्या करना चाहिए, धर्म प्रदान करने वाले अच्छे वाक्य ही बोलने चाहिए। तो कि धर्म प्रदान वाचम त्यक्त्वा यो परुषाम अभूतिरेत, कि धर्म प्रदान करने वाले वाक्यों को छोड़कर जो कठोर वचन बोलता है, वह मूर्ख पके हुए फलों को छोड़कर कच्चे फल खाता है।
अब नेक्स्ट श्लोक देखिए। विद्वांसा एव लोके अस्मिन् चक्षुष्मन्ता प्रकीर्तिता अन्येषां वदने ये तूत, ये तूते चक्षुर्नामनी मते। अब देखो चक्षु और इसमें जो र है ऊपर, ये वाला इसकी क्या बनेगी? विसर्ग। फिर नामनी मते, ये ऐसे चक्षु विसर्गे और नामनी मते। कि विद्वांसाम विद्वांसम एव लोके अस्मिन् चक्षुष्मन्ता परिकीर्तिता अन्येषां वदने ये तू ते चक्षु नामनी मते। इसका अन्वय देखिए, अस्मिन लोके, अस्मिन इस लोके संसार में विद्वान सा विद्वान लोग बहुवचन में लगाए, ठीक है? तो एव ही चक्षुष्मंता, चक्षु क्या होती है? आँख, नेत्र, मंता की नेत्र वाले परिकृतिता माने गए हैं कि अस्मिन लोके विद्वांस एव चक्षुष्मंता प्रकीर्तिता, कि इस संसार में विद्वान लोग ही आँखों वाले माने गए हैं। अन्येषाम वदने, अन्येषाम मतलब दूसरों के, वदने मुख पर, ये चक्षु, ये जो चक्षु है या ये जो नेत्र है, ते तु वे तो नामनी मते, नाम मात्र की मते मानी गई है। अन्येषाम वदने दूसरों के मुख में, ये चक्षु ते, ये चक्षु ते, वे तू होता है तो नामनी मते, नाम मात्र की मानी गई है। तो क्या है कि इस संसार में विद्वान ही आँखों वाले माने गए हैं, दूसरों के मुख में तो ये आँखें नाम मात्र की ही मानी गई है। तो इस बात से हम क्या समझे कि जो ये हमारी आँखें होती है, इनका क्या काम है? संसारिक पदार्थों को दिखाना, कि जो हमारे सामने है हम सिर्फ़ इन आँखों से वही चीज़ देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन जो विद्वान लोग होते हैं, ठीक है, पढ़े लोग लिखे लोग जो होते हैं, विद्वान लोग होते हैं, उनको क्या है, जब उनको ज्ञान हो जाता है, शास्त्रों की का ज्ञान हो जाता है, तो उससे वो अपने अच्छे बुरे की पहचान कर लेते हैं, ठीक है। इसलिए कहा गया है कि दूसरों के मुँह में तो जो ये आँखें हैं, यह केवल नामात्र की आँखें हैं, वास्तविक आँखें तो क्या है, शास्त्रों का ज्ञान, जो कि प्रत्येक परिस्थिति में हमारा मार्गदर्शन करता है। इसलिए हमें क्या करना चाहिए, विद्वान बनना चाहिए, पढ़ाई करनी चाहिए। पढ़ाई करके क्या होता है, हमें सही और गलत की पहचान हो जाती है, ठीक है। और जब हमें सही और गलत की पहचान होगी तो हम अपना भला बुरे की परख कर सकते हैं और जो कि हमारे मार्गदर्शन में काम आती है।
तो इस संसार में विद्वान ही आँखों वाले माने गए हैं, दूसरों के मुँह पर तो ये या दूसरों के जो चेहरा होता है या दूसरों के मुँह पर तो ये नाम मात्र की ही आँखें मानी गई है। नेक्स्ट श्लोक देखिए आप। यत प्रोक्तम येन केनापि तस्य तत्वार्थ निर्णय कर्तुम शक्यो भवेत् अनेन स विवेको इतिरित। तो इसका अन्वय देखिए, येन केनापि जिस किसी के द्वारा भी, ठीक है, येन केनापि जिस किसी के द्वारा भी, यत प्रोक्तम जो यत होता जो प्रोक्तम कहा जाता है, तस्य उसका तत्वार्थ निर्णय तत्वार्थ निर्णय क्या होता है? वास्तविक अर्थ का ज्ञान होना, कि तत्वार्थ निर्णय वास्तविक अर्थ का निर्णय करना। येन कर्तुम शक्य, येन होता है जो कर्तुम शक्य कर सकता है, ठीक है, जिस किसी के द्वारा जो भी कहा जाता है उसके वास्तविक अर्थ वास्तविक अर्थ का निर्णय जो कर सकता है स वह विवेक इति इरित, वह ही विवेक कहा गया है। विवेक क्या होता है? बुद्धि। ठीक है, ये जो श्लोक है आपका, इसमें क्या है? बुद्धि के गुण को बताया गया है कि जिस किसी के द्वारा जो कुछ भी कहा जाता है उसके वास्तविक अर्थ का निर्णय जो कर सकता है उसे विवेक या बुद्धि कहा गया है। ठीक है, अब इस सूक्ति से आप क्या समझे कि अगर हम किसी को कुछ भी कह दें, ठीक है, एक घुमा फिरा के कुछ भी बात कह दें, तो जो उस बात का वास्तविक अर्थ समझ लेगा, जो इस बात को समझ लेगा कि इनके बोलने का मकसद क्या है, कि क्या बोलना चाहते हैं, तो जो इस बात को अच्छे से समझ लेता है उसे ही बुद्धि कहा गया है। ठीक है, या उसे ही बुद्धिमान कहा गया है। तो जिस किसी के द्वारा भी या जिस किसी के द्वारा, हाँ, जिस किसी के द्वारा भी जो कुछ भी कहा जाता है उसके वास्तविक अर्थ का निर्णय जो कर सकता है उसे ही बुद्धि कहा गया है या उसे ही विवेक कहा गया है। अब नेक्स्ट श्लोक देखिए। वाक्पटु धैर्यवान मंत्री सभायाम अपि अकातर, ये सभायाम अपि अकातर तीन शब्द इसमें। स केनापि प्रकारेण परई न, ये जो परई बनेगा ये ऊपर र है, इसकी विसर्ग बनेगी और न अलग हो जाएगा। परई न परिभूयते कि वाक्पटु धैर्यवान मंत्री सभायाम अपि अकातर स केनापि प्रकारेण परई न परिभूयते।
तो इसका अन्वय देखिए, यो मंत्री, कि जो मंत्री वाकपटु, वाक होता है वाणी, ठीक है, वाकपटु मतलब बोलने में कुशल हो, धैर्यवान हो। सभायाम सभायाम, ये जो सभा शब्द है और सप्तमी के एक वचन में लगा है, सभायाम, सभा में अपि होता है भी, अकातर अकातर होता है निडर, स वह केनापि प्रकारेण किसी भी प्रकार से परई दूसरों के द्वारा न नहीं परिभूयते पराजित होता है। तो यो मंत्री, इसमें जो है एक अच्छे मंत्री की विशेषता बताई गई है। तो यो मंत्री कि जो मंत्री वाकपटु, जो मंत्री बोलने में कुशल हो, धैर्यवान हो और सभा में, जैसे भरी सभा होती है, बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं जहाँ, वहाँ पर भी बिना डर के बोलने वाला हो, वह किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा पराजित नहीं हो सकता। ठीक है, कि जो मंत्री कैसा हो, पूरी सभा में भी बिना डर के अपनी बात रखने वाला हो और दूसरों की बात का जवाब देने वाला हो, वाकपटु हो, बोलने में क्या है, कुशल हो। ठीक है, बोलने में कुशल हो मतलब सबके बीच अपनी बात जो रख सकता है, धैर्यवान हो, उसको धैर्य होना चाहिए। और क्या है, जो भरी सभा में भी बिना डर के बोल सकता है, वह मनुष्य या वह मंत्री क्या है, किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा पराजित नहीं किया जा सकता। तो यो मंत्री, जो मंत्री वाकपटु धैर्यवान, बोलने में कुशल और धैर्यवान हो, सभायाम अपि अकातर, सभा में भी बिना डर के बोलने वाला हो, स केनापि प्रकारेण, वह किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा पराजित नहीं किया जा सकता। जो मंत्री बोलने में कुशल हो, धैर्यवान हो, सभा में भी बिना डर के बोलने वाला हो, वह किसी भी प्रकार से दूसरों के द्वारा पराजित नहीं किया जा सकता। अब नेक्स्ट देखिए आप, य इच्छत्यात्मना, य इच्छत्या जो ये शब्द है इसका संधि विच्छेद करेंगे आप तो क्या बनेगा, इच्छति और आत्मन दो शब्द इसमें इच्छति आत्मन श्रेय प्रभुतानि सुखानि च। य इच्छत्यात्मन श्रेय प्रभुतानि सुखानि च। न कुर्याद अहितम कर्म स परेभि परेभ्य कदापि च। कि य इच्छत्यात्मन श्रेय प्रभुतानि सुखानि च। न कुर्याद अहितम कर्म स परेभ्य कदापि च। तो इस श्लोक से हम क्या समझे, इस सूक्ति से हम क्या समझे कि यो आत्मन श्रेय, य होता है जो आत्मन श्रेय, आत्मन मतलब अपना, श्रेय क्या होता है भला, प्रभुतानि बहुत सारे, सुखानी सुखों को, च और इच्छति चाहता हो, स वह परेभ्य दूसरों के लिए, अहितम अहित हित क्या होता है भला, अहित क्या हुआ बुरा, कि बुरा कर्म काम कदापि कभी भी च और न होता नहीं कुर्यात करे। तो इस सूक्ति से हम क्या समझे कि जो आप अपना भला चाहता हो, ठीक है, बहुत ही अच्छा श्लोक है ये कि जो अपना भला चाहता हो और बहुत सारे सुखों को चाहता हो, वह दूसरों के लिए कभी भी बुरा काम ना करे, ठीक है। तो अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे साथ अच्छा हो, हमारा भला हो और हमें सुख मिले, तो कि हमें क्या नहीं करना चाहिए, दूसरों के साथ हमें कभी भी बुरा नहीं करना चाहिए। इससे हम क्या समझे कि जैसे आपने सूक्ति पढ़ी है, कर भला हो भला, ठीक है, अगर हम किसी का भला करते हैं तो हमारा भी भला होता है। तो इससे क्या है कि जो अपना भला और बहुत सारे सुखों को चाहता हो, वह दूसरों के लिए कभी भी बुरा काम ना करे। अहित कर्म, ठीक है, बुरा कर्म या बुरा काम कदापि कभी भी च न कुर्यात ना करे। कि जो अपना भला चाहता हो, बहुत सारे सुखों को चाहता हो, वह दूसरों के लिए कभी भी बुरा काम ना करे। अब नेक्स्ट श्लोक देखिए आप कि आचार प्रथम धर्म इत्येद विदुषां वच तस्मात् रक्षे सदाचारम प्राणेभ्योऽपि विशेषता। आचार प्रथमो धर्म इति एतद् विदुषां वच तस्मात् रक्षे सदाचारम प्राणेभ्योऽपि विशेषता। ठीक है, इसमें क्या है, आचार जो हमारा होता है चरित्र, उसकी विशेषता को बताया गया है कि हमें चरित्र की रक्षा करनी चाहिए। तो क्या है, आचार प्रथमा धर्म, आचार हमारा पहला धर्म है। ठीक है, आचार क्या होता है हमारा व्यवहार।
इति एतद विदुषाम वच। कि एतद होता है यह विदुषाम, विद्वानों का वच वचन है कि आचार प्रथमो धर्म इति। इति क्या होता है? उदाहरण सूचक होता है, जहाँ कोई आपको उदाहरण दिया होता है, वहाँ इति शब्द लगता है कि आचार या आचरण पहला धर्म है, यह विद्वानों का वचन है या यह विद्वानों का कहना है। तस्माद इसलिए प्राणेभ्यो अपि, प्राणों से भी विशेषता बढ़कर या विशेष रूप से सदाचारम, सदाचार की रक्षेत रक्षा करनी चाहिए कि आचरण हमारा पहला धर्म है, यह विद्वानों का वचन है। ठीक है कि आचार हमारा, आचार क्या बोला मैंने? सदाचार ये हमारा आचरण जो व्यवहार होता है कि आचरण पहला धर्म है, ऐसा विद्वानों का कहना है या ऐसा विद्वानों का वचन है। इसलिए प्राणों से भी बढ़कर विशेष रूप से सदाचार की रक्षा करनी चाहिए। ठीक है, हमारा जो आचार व्यवहार होता है, हमारा जो चरित्र होता है, यह हमारा पहला धर्म है और हमें हम क्या है, अपने चरित्र की रक्षा करनी चाहिए। क्योंकि आपने ये सूक्ति सुनी है कि अगर चरित्र गया तो सब कुछ गया। ठीक है, तो इज्जत कमाना क्या है, बहुत मुश्किल होता है, बहुत कठिनता से कमाई जाती है इज्जत। अपना जो चरित्र होता है, अपनी इज्जत जो होती है वो क्या है, मुश्किल से कमाई जाती है। लेकिन वो नष्ट अगर होनी हो, हम कोई बुरा काम करते हैं तो वह चरित्र हमारा एकदम नष्ट हो जाता है। इसलिए हमें जान देकर या प्राणों से भी बढ़कर क्या है, चरित्र की रक्षा करनी चाहिए। अपने जो हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है उसकी हमें रक्षा करनी चाहिए। तो आचार या सदाचार क्या है, हमारा पहला धर्म है, ऐसा विद्वान लोगों का कहना है। इसलिए प्राणों से भी बढ़कर विशेष रूप से हमें सदाचार की रक्षा करनी चाहिए। तो आज स्टूडेंट हमने बहुत सारे सूक्तियों को या बहुत सारी अच्छी अच्छी बातों को सीखा जो कि हमें अपने क्या है जीवन में धारण करनी चाहिए। Thank you students.